हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और मैं विरद आप लोगों का selection mentor के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि मालूम है आप लोगों को, आज हम Indian Polity का चैप्टर नंबर सेवन पढ़ने जा रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सभी लोगों को गुड इवनिंग भाई, सभी लोगों को गुड इवनिंग, जितने लोग जुड़ रहे हैं सभी लोगों को गुड इवनिंग। सभी लोग लिंक को शेयर करते चलिएगा, मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाइएगा इसको, जिससे कि अन्य लोगों तक भी इसकी जानकारी पहुंच सके। Indian Polity के इस चैप्टर में constitution development part nine part six जो है हम लोग आज पढ़ेंगे। भारत के संविधान में संविधान का जो विकास का क्रम है उसके बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, लगातार मैं समीक्षा अधिकारी का आपके लिए बैच प्रोवाइड करा रहा हूँ। समीक्षा अधिकारी का बैच से जुड़ने के लिए आप हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और मात्र जिसकी शुल्क जो है वो तीन हज़ार रुपये रखा गया है। जिसका शुल्क जो है मात्र तीन हज़ार रुपये। डिस्काउंटेड अमाउंट का टाइम जो है वो अब ओवर हो चुका है। दस तारीख तक का अमाउंट <clears throat> तक की इसमें सुविधा दी गई थी। तो अब आप जो है इसमें जो जब आप course करोगे तो आपको स्टडी मटेरियल वगैरह सब कुछ मिलेगा, पीडीएफ कुछ ही समय बाद, और तीन हज़ार रुपये का आपका ये मात्र course है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज शुरू करते हैं। आपको मालूम है कि Constitution Development के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो लास्ट लास्ट जो टॉपिक हुआ था जिसमें हम लोगों ने डिस्कशन किया था उसमें भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ बानवे को हम लोगों ने पढ़ा था। एटीन एटीन माफ़ कीजिएगा, eighteen ninety two eighteen sixty one Council of India Act. Last जो पॉइंट पढ़ा था the Indian Council Act, Indian Council Act 1861, ये पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था। कल आपकी क्लास नहीं हो पाई थी, कुछ शारीरिक अस्वस्थता थी, आज भी थोड़ा ठीक नहीं हो, हो सकता है खांसी खुसी आ जाए तो भाई इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है, बीच बीच में खांसी आ सकती है तो ठीक है, जुकाम सर्दी नहीं हुआ है, कोरोना नहीं हुआ है, परेशान नहीं होना है किसी को, ठीक है, आराम से हम लोग पढ़ेंगे <clears throat> कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये वाला पॉइंट हम लोगों ने पढ़ लिया था, इसको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। आज हम जिस टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं वो टॉपिक जो है the Council of India Act 1982 है। इसको हम लोग पढ़ेंगे, the Council of India Act, Council of India Act, the Council of India Act 1892, 1892, 1892, Council of India Act 1892 आप यहाँ पर <clears throat> पढ़ेंगे, पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, Constitution Development में दो फेजेस थे, एक तो कंपनी के अधीन संवैधानिक विकास था और एक तो था ब्रिटिश जो क्राउन है उसके अधीन शासन विकास। तो ब्रिटिश क्राउन के अधीन जो विकास है वो शुरू होता है अट्ठारह सौ अट्ठावन के एक्ट के द्वारा। इसमें हम लोग अट्ठारह सौ अट्ठावन का एक्ट पढ़ चुके हैं, इसके अलावा अट्ठारह सौ इकसठ का एक्ट पढ़ चुके हैं और अब इसी क्रम में हम लोग अगला पढ़ने जा रहे हैं अट्ठारह सौ बानवे का एक्ट, एक्ट ऑफ 1892। तो एक्ट ऑफ 1892 में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जरा उसको समझ लेते हैं एक बार ध्यान से। देखिए, जब अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, अट्ठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई <clears throat> तो इस क्रांति से तथा इस बीच अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ये जो दो एक्ट आए, इन एक्ट के दौरान भारत में जो शिक्षा का प्रसार हुआ, भारत में शिक्षा का प्रसार हुआ, ध्यान से समझिएगा, तो भारत में जो शिक्षा का प्रसार हुआ और अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई, इन सबसे भारत के भारतवासियों के अंदर एक विशेष प्रेरणा जो है वो जागृत हुई है और वो विशेष प्रेरणा जो है वो राष्ट्रीय एकता की है। बहुत ध्यान से समझिएगा इस पॉइंट को, ये जो प्रेरणा है वो किसकी है? राष्ट्रीय एकता की। मैं आपको यहाँ पर ये बताता चलूं <clears throat> मैं आपको यहाँ पर ये बताता चलूं, थोड़ा सा हिस्ट्री का पॉइंट यहाँ पर <coughs> माफ कीजिएगा, तो थोड़ा सा हिस्ट्री का पॉइंट मैं यहाँ पे टच कराना चाहता हूँ। देखिए, ब्रिटिशर्स ने ऑलमोस्ट हमारे ऊपर तीन सौ साढ़े तीन सौ साल शासन किया। अब बात आपको अठारह सौ सत्तावन की, देखिए लगभग लगभग अंग्रेज जो है भारत में सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में, यानी कि सन सोलह सौ सात आठ में भारत में एंटर कर जाते हैं। इसके बाद अठारह सौ सत्तावन, माफ़ कीजिएगा, सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति, सत्रह सौ सत्तावन का युद्ध होता है जिसको बैटल ऑफ प्लासी बोला जाता है। फिर उसके बाद एक बैटल होता है अठारह सत्रह सौ चौंसठ का, जिसको बैटल ऑफ बक्सर बोला जाता है। उसके बाद भारत में सत्रह सौ बहत्तर से अगर वास्तविक रूप में देखा जाए तो कंपनी ने ठीक तरीके से अपने आप को स्टैब्लिश कर लिया और अठारह सौ सत्तावन तक नॉन स्टॉप, जब तक कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति नहीं हो गई तब तक इसने अपने आप को स्टैब्लिश करके रखा। <clears throat> तो सन 1608 से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक के अगर इन इन समयों की अगर मैं चर्चा करता हूं तो लगभग जो 250 साल का जो समय है, लगभग 250 साल के समय में अंग्रेजों ने इतना अत्याचार किया है, इतना भारतीय लोगों को दबाया है, इतना भारतीय शासकों को उन्होंने बंदी बनाया है और उनको गुलाम बनाया है कि इंडियंस के मन पे एक विचार आ चुका है। इंडियंस ये समझ चुके हैं कि ब्रिटिशर्स जो है वो अनविक्टोरेबल है, हम इनके ऊपर जो है किसी भी तरीके से अपनी विजय जो है हासिल नहीं कर सकते, यानी कि अंग्रेज जो है वो अविजित है। ये पूरी तरीके से भारतीयों के मन पे काफ़ी हद तक छाप आ चुकी है। क्या है? अंग्रेज, अंग्रेज अविजित हैं। अविजित है मतलब हम इन्हें जीत नहीं सकते। लेकिन जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई और भाई इतनी भीषण क्रांति हुई कि अंग्रेजों को दौड़ा दौड़ा करके हम लोगों ने मारा, ठीक है, बहुत बुरी तरीके से इनको जब हम लोगों ने पराजित करना शुरू कर दिया तो अंग्रेज जो है वो नीचता पर उतर आए, बूचरी पर उतर आए, बर्बरता पर उतर आए और उन्होंने हमारे युद्ध नीति का पालन ना करते हुए हिंसक मतलब हो गए वो बुरी तरीके से, नरसंहार करने उन्होंने शुरू कर दिए, जिसके चलते कहीं ना कहीं क्रांति को बेअसर होना पड़ा। क्रांति बेअसर हो जरूर गई, लेकिन उसके बावजूद भी भारतीयों के अंदर ये भावना वो जगा गई। क्यों? क्योंकि इस भावना में हिंदू और मुस्लिम की जो एकता प्रदर्शित हुई है उससे अंग्रेजों का एकदम दम घुट गया।
बुरी तरीके से दम घुट गया अंग्रेजों का, और उन्हें यह एहसास हो गया कि यदि अगर हमने इनकी बात नहीं मानी तो निश्चित रूप से अगली क्रांति यदि अगर इस तरीके की हुई तो हम लोगों का सर्वाइव कर पाना यहाँ पर मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो सकेगा। इसलिए वे हमारी इस राष्ट्रीय जनभावना का भी ध्यान रखना शुरू कर देते हैं। इसीलिए मैंने आपको बताया 1861 में कहीं ना कहीं और अठारह में कहीं ना कहीं आपको भागीदारी बढ़ते, भारतीयों की भागीदारी कार्यपालिका में और विधायिका में बढ़ते हुए दिखाई जाएगी, क्योंकि अब जो है भारतीय जागरूक हो चुके हैं। देखिए, <clears throat> तानाशाही केवल तब तक करी जा सकती है, तानाशाही का मिजाज केवल तभी तक हो सकता है जब तक जनता जो है वो जागरूक नहीं है। जनता अगर जो है जागरूक नहीं है तब तो आप तानाशाही कर सकते हैं। एक बार अगर जनता जागरूक हो गई तो कोई भी व्यक्ति तानाशाह नहीं रह सकता, चाहे वो हिटलर ही क्यों ना हो। देखिए सिंपल सी बात है, तानाशाही केवल बेवकूफ जनता के ऊपर ही करी जा सकती है। लेकिन अब यहाँ पे जनता क्या हो गई थी, जागृत हो गई थी। स्वाभाविक सी बात है कि जो अंग्रेज हैं उनको अपना यहाँ पर रहने का तरीका जो है वो बदलना निश्चित था। लेकिन अंग्रेजों को साथ ही साथ ये भी एहसास हो गया था कि भारत में अब हिंदू मुस्लिम एकता जो है वो बहुत ही अटूट हो चुकी है, जिसको अब मतलब देखा जाए तो इसी एकता की वजह से ही यहाँ पर इतनी बड़ी क्रांति संभव थी। और अब लोग शिक्षित भी हो रहे थे, शिक्षा का प्रसार भी हो रहा था। तो ये दो पॉइंट मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझाए। एक पॉइंट यहाँ पर मैं और जोड़ना चाहूंगा। सन अठारह में 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई। इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई, जहां पर भारतीयों को अपनी बात बोलने का मंच मिल गया, पहली बात। इसके अलावा इसके अलावा इसी समय के आसपास इल्बर्ट बिल, इल्बर्ट विधेयक आया। इल्बर्ट विधेयक जो था वो अंग्रेजों के अंग्रेजों के बराबर कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो भारतीयों की स्थिति को बताता था, क्योंकि इसमें मुख्य रूप से अगर देखें क्योंकि इसमें मुख्य रूप से देखें यूरोपियों के ऊपर भी भारतीयों को मुकदमा करने का जो है वो एक तरीके से मौका मिल गया। और कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो विधिक कार्यों में भारतीयों को अंग्रेजों जैसी बराबरी मिलनी शुरू हो गई। इल्बर्ट विधेयक के बारे में हम लोग इतिहास में पढ़ेंगे, लेकिन आप ऐसे समझ लीजिए नॉर्मली कि जैसे जो जज लोग हुआ करते थे वो यूरोपियन होते थे, ब्रिटिशर्स होते थे, और वो भारतीयों के सारे मामलों को की जो है वो देखरेख करते थे और उसमें जो है जो निर्णय उनको सुनाता सुनाना होता था वो सुनाते थे। लेकिन अगर किसी यूरो लेकिन कि, अगर किसी यूरोपीय ने कोई अपराध किया है तो उसका मामला भी यूरोपियन जज ही देखता था, भारतीय जज नहीं। तो अब भारतीय जज को यूरोपियन का मामला देखने का भी यहाँ पर अधिकार मिल रहा था। तो ये चीज़ यूरोपियंस को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुई और इल्बर्ट विधेयक जो है वो फेल हो गया, विवाद हो गया इसी चीज़ को लेकर के, ठीक है। तो अब देखिए इल्बर्ट विधेयक के पश्चात भारतीयों के अंदर, अब देखिए ये इल्बर्ट विधेयक है, इसके अलावा ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एक पार्टी यहाँ पर बनी हुई है, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल पार्टी बनी हुई है। क्रांति करके हम लोगों को ये राष्ट्रीय एकता की जनभावना मिल गई है, शिक्षित हम हो ही रहे हैं। तो सभी तरीके से अगर देखा जाए तो भारतीयों के अंदर ये जागरूकता जो है एक विशेष डिमांड को रेज करती है, और वो विशेष डिमांड होती है विधि के निर्माण की, विधि के निर्माण की, मतलब भारतीय चाहते हैं कि वो जो है वो भी कहीं ना कहीं लॉ मेकर बने। इसके अलावा प्रशासन की, भारतीयों को प्रशासन की भी डिमांड जो है भारतीयों ने करनी शुरू करी, प्रशासन की डिमांड या जनता के प्रतिनिधित्व करने की, प्रतिनिधित्व करने की डिमांड, मतलब वो इंडिया के रिप्रेजेंट, मतलब पॉलिटिकल आप एक तरीके से कह सकते हैं, पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन राइट्स जो है उन्होंने मांगने शुरू किए और लीगल जो इंटरफेयर्स है, अफेयर्स जो हैं उनमें इंटरफेरेंस करने का इन्होंने अधिकार मांगना शुरू कर दिया। और अंग्रेजों के पास इन अधिकारों को देने के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं रहा, क्योंकि अभी अभी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ये मुक्त हुए थे। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बहुत विस्तारित रूप से जो है वो परिवर्तन देखने को मिलते हैं। जैसे नंबर एक परिवर्तन आपको क्या देखने को मिला कि जो केंद्रीय व्यवस्थापि व्यवस्थापिका थी, केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा, केंद्रीय व्यवस्थापिका व्यवस्थापिका सभा, केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा का मतलब यहां पर आप सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली भी बोल सकते हैं इसको। तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में जो नामजद सदस्य होते थे, यानी नॉमिनेटेड मेंबर्स जो होते थे, उनकी संख्या 10 से, उनकी संख्या 10 कम से कम, कम से कम 10, मिनिमम, मिनिमम लिख दे रहा हूं मैं, मिनिमम 10, और अधिकतम जो है वो 16 निश्चित कर दी गई। अधिकतम कितनी निश्चित कर दी गई? 16। और इनमें में से 10 लोगों का गैर सरकारी होना आवश्यक था, गैर सरकारी, इनमें में से 10 लोगों का गैर सरकारी होना होना आवश्यक था, आवश्यक। देखिए सरकारी वो हैं जो ब्रिटिशर्स जिन्हें अपने तरफ से नॉमिनेट करके भेज रहे हैं, जो ब्रिटिशर्स हैं, मेन अंतर आप ऐसे समझ लो, 10 जो हैं वो भारतीय हैं, आप ऐसे समझ लो, ठीक है। गैर सरकारी जो हैं वो भारतीय हैं और जो सरकारी हैं वो ब्रिटिशर्स हैं, आप ऐसे समझ लीजिए, सिंपल सी बात है। इसी तरीके तो सेंट्रल की बात हो गई। इसी तरीके से जो प्रांतों में बात चल रही थी, प्रांतों में, प्रोविंसेस में, प्रोविंसेस में भी जो व्यवस्थापिका है, प्रोविंसेस में भी जो व्यवस्थापिका है, वो व्यवस्थापिका क्या करेगा? वो व्यवस्थापिका में भी गैर सरकारी सदस्यों की संख्या जो है वो उसमें बढ़ा दी गई। गैर सरकारी सदस्य जो थे, गैर सरकारी सदस्य, गैर सरकारी सदस्य क्या थे, उनकी संख्या जो है, इनकी संख्या बढ़ाई गई, संख्या बढ़ाई गई, गैर सरकारी सदस्यों की संख्या बढ़ा दी गई। जैसे कि मे, मेन मेन जो प्रोविंसेस उनका नाम ध्यान रखना है। जैसे अगर हम बॉम्बे की बात करते हैं, बॉम्बे यानी कि बम्बई, या फिर आप मद्रास की बात करते हैं, मद्रास की बात करते हैं, ठीक है। तो बॉम्बे और मद्रास में न्यूनतम संख्या जो है वो आठ रखी गई, न्यूनतम आठ, और अधिकतम संख्या जो है वो गैर सरकारी सदस्यों की बीस रखी गई। इसी तरीके से अगर हम बंगाल की बात करते हैं तो बंगाल में अधिकतम संख्या बीस रखी गई। उत्तरी पश्चिमी प्रांत में अगर बात करते हैं, यहाँ पे बंगाल लिख दे रहा हूं मैं, बंगाल में बीस, बंगाल में 20। नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस जो था, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस उत्तरी पश्चिमी प्रांत जो था, इसमें संख्या जो है वो 15 रखी गई। यानी अलग अलग राज्यों में संख्या पहले से बढ़ाई गई और संख्या जो है वो एक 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 जैसी संख्या नहीं थी, अलग अलग प्रांतों में जो व्यवस्थापिका थी उनकी संख्या अलग रखी गई, लेकिन गैर सरकारी सदस्यों की संख्या जो है वो बढ़ाई गई है, यानी भारतीय सदस्यों की संख्या जो है वो बढ़ाई गई है और केंद्रीय व्यवस्थापिका में भी सदस्यों की संख्या जो है वो बढ़ाई गई है। इसके अलावा ये एक ऐसा ये एक ऐसा विधेयक था जिसमें निर्वाचन पद्धति का आरंभ हुआ, जिसमें क्या हुआ, निर्वाचन पद्धति का प्रारंभ हुआ, निर्वाचन पद्धति शुरू हुई। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, अठारह सौ बानवे वाला जो एक्ट है वो निर्वाचन पद्धति को शुरू करता है, लेकिन यहाँ ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर किसी भी प्रकार से इलेक्शन शब्द का यानी कि चुनाव शब्द का प्रयोग नहीं किया गया था। चुनाव शब्द का प्रयोग नहीं किया गया था, पर प्रणाली जो है चुनाव शब्द प्रयोग नहीं प्रयोग नहीं किया गया था, लेकिन इसकी प्रणाली जो थी वो जरूर रखी गई थी। तो आपको ये भी अंतर समझ में आ गया होगा, निर्वाचन पद्धति वाला जो सिस्टम है वो भी यहाँ पर आ, आ जाता है। अब देखिए क्या हुआ, अब जो परिषद बनी हुई है, अब जो परिषद बनी हुई है, जो काउंसिल बनी हुई है, उसमें भारतीय लोग जो शामिल हैं उन भारतीय लोगों के अधिकारों की वृद्धि करी गई। जैसे जैसे कि भारतीय सदस्यों को बजट पर बहस करने, यहां मैं लिख दे रहा हूं, भारतीयों को भारतीयों को वार्षिक बजट पर, भारतीयों को वार्षिक बजट पर, वार्षिक बजट पर <coughs> बहस करने, वार्षिक बजट पर बहस करने और प्रश्न पूछने का अधिकार हो गया, और प्रश्न पूछने का अधिकार हुआ, प्रश्न पूछने का अधिकार हुआ, अधिकार प्राप्त हुआ। अब आप इस चीज को सोच रहे होंगे क्या यह अधिकार पहले नहीं था? तो मैं आपको बता दूं यह अधिकार भी नहीं था, ना तो हम अपने बजट पर बहस कर सकते थे, ना ही प्रश्न पूछ सकते थे, और जब बजट पर बहस और प्रश्न नहीं कर सकते थे तो क्रॉस क्वेश्चन की तो बारी ही नहीं आती। इनफैक्ट अभी भी जो राइट्स हमको दिए गए थे उसमें सिर्फ हमें बहस करने और प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया था। हालांकि इस वार्षिक बजट पर मतदान करने का ध्यान रखेंगे, इस वार्षिक बजट पर मतदान करने का या फिर मतदान करने का या फिर अनुपूरक प्रश्न पूछने का, अनुपूरक प्रश्न पूछने का कोई अधिकार नहीं था, अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं था। मतलब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, अधिकार नहीं था। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि आप जो है वार्षिक बजट पर बहस तो कर सकते हैं, अपने प्रश्न जो है वो पूछ भी सकते हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन का आंसर जानने का अधिकार नहीं है और ना ही आपको मतदान करने का अधिकार है। आप अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछ सकते। आप ऐसे समझिए क्लास में एक स्टूडेंट बैठा है, उसको टीचर ने परमिशन दी है कि बेटा तुमको अगर कुछ ना समझ में आए तो मुझसे पूछना। टीचर स्टूडेंट टीचर से क्वेश्चन करता है, लेकिन टीचर आंसर नहीं देता है। और जब ये क्वेश्चन यहाँ पर रेज किया जाता है कि सर आप मुझे आंसर क्यों नहीं दे रहे हैं, तो यहाँ से रिप्लाई मिलता है कि आपको केवल प्रश्न पूछने का अधिकार था, उत्तर जानने का अधिकार नहीं था। तो ये कुछ इस तरीके की प्रणाली यहाँ पर हमको देखने को मिलती है। इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं तुष्टिकरण की राजनीति यहाँ हो रही थी। कुल मिलाकर के <coughs> ये हमको केवल बरगलाना चाहते थे, लालीपॉप देना चाहते थे, अपने मुद्दे से हमें भटकाना चाहते थे, और जितना हम मांगते थे उतना केवल हमें थोड़ी मात्रा में पूरा करते थे, जिससे कि हम क्रांति ना करें बस, जिससे कि हमारी क्रांति जो है वो बची रहे। इस तरीके से अगर देखा जाए तो अट्ठारह सौ बानवे के इस कानून और 1861 के कानून से थोड़ी गति तो मिली है भारतीयों को, इंटरफेयर करने का मौका मिला है, अधिकार थोड़े से पहले से बढ़े हैं, लेकिन इतने भी नहीं बढ़े हैं जितने उन्हें बढ़ने देने चाहिए थे। तो ये थे 1800, ये था पूरा 1861 का एक्ट। तो मेरे ख्याल से आपको, सॉरी अठारह सौ बानवे का एक्ट, तो मेरे ख्याल से आपको अठारह सौ बानवे का एक्ट भी पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा, हाँ या नहीं? अगर आपको अठारह सौ बानवे का ये एक्ट समझ में आ गया है तो लाइक जरूर कर दीजिए भैया एक बार सभी लोग, और यस लिख दीजिए कि हाँ आपको ये पूरा का पूरा एक्ट जो है वो समझ में आया। देखिए RO ARO की जो परीक्षा है उसमें बहुत ही धैर्यपूर्वक अगर आप तैयारी करते हैं, I S P C S की तैयारी अगर आप करते हैं तो बहुत ही धैर्यपूर्वक करें, शांतिपूर्वक करें, चीज़ों को थोरोली समझने का प्रयास करें, रटने का प्रयास ना करें, उस सिचुएशन में जीने का प्रयास करें जो आप वहाँ पर पढ़ रहे हैं, जो चीज़ें वहाँ पर कर रहे हैं, उस, उस, उसको लाइफ में अपने जो है एग्जाम्पल के तौर पर रखने का प्रयास करें, तो आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही आसानी से समझ में आएंगी। बशर्ते कि बस आपको केवल डेटा याद करना रह जाएगा, तो आप वो डेटा आराम से याद कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से जो ये वाला एक्ट है वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो ये पूरा का पूरा जो एक्ट था ये अठारह सौ बानवे का एक्ट था, 1892 का एक्ट था, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद जो अगला एक्ट आ रहा है वो बहुत ही ज़्यादा विवादित है। इसके बाद दो एक्ट ऐसे आ रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा विवादित हैं। एक आएगा मॉर्ले मिंटो सुधार, एक को बोलेंगे मॉर्ले मिंटो, मॉर्ले मिंटो सुधार, मॉर्ले मिंटो सुधार एक आएगा जो कि 1909 में आएगा। इसको काउंसिल ऑफ इंडिया एक्ट 1909 भी बोलेंगे। इसके बाद एक और एक्ट आएगा, इसको बोलेंगे मॉन्टेग्यू, मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार, चैम्सफोर्ड सुधार, चैम्सफोर्ड सुधार, इसको बोलेंगे मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार या मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म। और ये आएगा 1919 में, 1919 में, 1919 में।
ये दो बहुत ही बड़े भारतीय संविधान में, भारतीय इतिहास में और भारतीय संविधान के विकास क्रम में बहुत ही महत्वपूर्ण ये एक्ट हैं और इनमें ब्रिटिश टेम्परामेंट में हमको बहुत ही बदला हुआ दिखाई देगा। और आज जो भारत की सिचुएशन है उस सिचुएशन के पीछे कहीं ना कहीं ये दो एक्ट बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभाते हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि प्रेजेंट टाइम में इंडिया में जो कुछ भी हो रहा है उसके पीछे काफ़ी बड़ा हाथ जो है वो इन दो एक्ट का है। इन दो एक्ट के बारे में विस्तार से जानेंगे दोस्तों हम अगली क्लास में। आज थोड़ा स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं है तो इस सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं आपसे अगली क्लास में मुलाकात करूंगा और तब तक के लिए आपसे चाहूँगा कि आप सब जो है रिवीजन करें, अच्छे से पढ़ें और लाइक शेयर और सब्सक्राइब जो है वो ज़रूर करते रहें। अपने दोस्तों को बताइए इसके बारे में और अधिक से अधिक लोग संख्या में जो है यहाँ पर जुड़ने का प्रयास कीजिए, जिससे कि हम आपकी रेगुलर क्लासेस भी और भी अच्छी तरीके से आपको प्रोवाइड कर सकें। तो चलिए आज की क्लास में फ़िलहाल इतना ही, फिर मुलाकात करेंगे इसी उम्मीद के साथ कि आप लोग सब लोग एक बार अच्छे से मेरे साथ जुड़ोगे, पढ़ोगे, समझोगे और किसी भी चीज़ में परेशानी आएगी तो आप मुझसे शेयर करोगे। सो आप लोगों की शुभकामनाओं और दुआओं के साथ आज के लिए इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।